श्री महालक्ष्मी नमः। H S Bhardwaj YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। धनत्रयोदशी की रात को एक चीज जरूर खा लेना। आप सभी जानते हैं धनत्रयोदशी पर तेरह दीपक जलाने का महत्व है। आप देख रहे हैं इस प्रकार से ग्यारह दीपक तो माता के सामने जलाएं और एक दीपक यमदेव के नाम का आपको जलाना है, एक तुलसी माता पर, एक भगवान शिव के सामने। यह ज़्यादातर ग्यारह दीपक का महत्व होता है। कहते हैं कि इस दिन ग्यारह दीपक जलाने से मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी भगवान शिव की पूजा की जाती है और साथ ही यमदेव की पूजा भी की जाती है। इस दिन किए गए पूजा का विशेष प्रभाव होता है। लेकिन अब मैं आपको जो उपाय बता रहा हूँ यह है संतान सुख के लिए। आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी, शरीर निरोगी रहेगा, हर प्रकार के कार्यों में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी। आपको क्या करना है कि माता लक्ष्मी जी के सामने जब दीपक जला लें, माता लक्ष्मी जी की पूजा कर लें, तो आपको एक दीपक बनाना है आटे का। आटे का दीपक बना के माता लक्ष्मी जी के सामने जलाएंगे, उसमें दो लौंग डाल देनी है। फिर खीर का प्रसाद, या तो आप बाजार से मिठाई ले आइए, अगर बाजार से ना ला पाएँ तो सबसे बढ़िया है खीर का, मखाने की खीर। मखाना जा कर के बाजार से ले आइए, मखाने की खीर बनाइए थोड़ी सी थोड़ी सी खीर तो भगवान शिव को समर्पित करिए, क्योंकि त्रयोदशी तिथि होती है, प्रदोष व्रत होता है, भगवान शिव का होता है। और एक कटोरी में गाय का घी डाल के खीर का प्रसाद माता लक्ष्मी जी के सामने रख देना है। माता लक्ष्मी जी से प्रार्थना करनी है कि मातेश्वरी हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बना रखे, हमें संतान सुख का आशीर्वाद दीजिए। और श्री महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का आपको जाप करना है। इस दिन अगर आपने ये उपाय कर लिया तो बहुत जल्दी आपकी सोनी गोद भरेगी। श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करने के बाद में वह प्रसाद पति पत्नी दोनों को खा लेना है। यह उपाय बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी है। पुत्र प्राप्ति के लिए, धन प्राप्ति के लिए पांच पीली कौड़ी रख लें, अभी लग रख लें एक प्लेट में, और उन पर हल्दी का टीका लगा लें। हल्दी का टीका लगा करके और माता लक्ष्मी जी से प्रार्थना करनी कि मातेश्वरी हमें धन प्राप्ति का आशीर्वाद दीजिए। श्री महालक्ष्मी नमः एक सौ आठ बार आपको बोलना है। दीपक जला करके, दीपक एक ही जलाना है आपको, अलग अलग दीपक जलाने की जरूरत नहीं है, लेकिन पाँच या सात या ग्यारह दीपक माता लक्ष्मी जी के सामने जलाना है। एक दीपक आटे का जलाना है। यह दीपक जलाने के बाद में यह उपाय कर लीजिए, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। खीर का प्रसाद आपको जरूर खाना है।